अगर आपके घर कोई गेस्ट आ रहे हैं और आप उनके लिए कुछ बहुत ही टेस्टी और झटपट बनाना चाहते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए सुबह की भागदौड़ में फटाफट से मज़ेदार सी रेसिपी बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। ये बहुत टेस्टी लगती है और कम समय में बन जाती है। सबसे पहले आधा कप सूजी ली है, जिसे एक बड़े बोल में डाल दिया है। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे मिक्सी के जार में डालकर थोड़ा सा पीस लेना, वो बारीक हो जाएगी, फिर इसमें डालना। अब यहाँ मैंने आधा कप ही इसमें बेसन डाल दिया है। दोनों चीज़ें बराबर मात्रा में ली हैं। अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल दिया है। इसमें डाल रहे हैं हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। एक चौथाई चम्मच इसमें डाला है हल्दी पाउडर। और यहाँ इसमें डालेंगे आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और अब आप इसमें डाल दें आधा चम्मच साबुत सौंफ। साबुत सौंफ ज़रूर डालिएगा, इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से इसमें आपको मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए, ये मैंने एक कच्चे आलू को छील कर घिस कर और बहुत अच्छे से धोकर निचोड़ कर लिया है। तो ये आलू के लच्छे इसके अंदर डाल दिए हैं। एक मीडियम साइज़ के प्याज को बहुत ही बारीक कट करके इसके अंदर डाला है। दो हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दी हैं। आधा चम्मच ग्रेटेड अदरक डाला है और यहाँ इसमें जा रहा है आधा चम्मच ग्रेटेड लहसुन। अब इसके बाद यहाँ मैंने ली है पत्ता गोभी। आधा कप पत्ता गोभी इसके अंदर डाली है। पत्ता गोभी को घिस कर डाला है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखिए, अगर आप प्याज और लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इन्हें स्किप कर सकते हैं। अब इसमें डाल दिया है दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से रेसिपी में अच्छा क्रिस्प आएगा। अब इसमें मैंने दो तीन चम्मच के करीब पानी डाला है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा इसमें, क्योंकि आलू और प्याज में और पत्ता गोभी में काफ़ी मॉइस्चर है, उसकी वजह से इसका डो तैयार हो जाएगा। तो बस थोड़ा सा पानी डालें और सभी चीज़ों को मिक्स करके ऐसा इसका एक डो बनाकर तैयार कर लें। अब आप हाथों पर हल्का सा ऑयल लगाकर हाथों को चिकना करें और इस डो में से थोड़ा सा डो लेकर दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरीके से इसका बॉल बनाएँ और इसे इस तरह दबा दें। तो यहाँ पर देखिए आपको इस तरह एक टिक्की का शेप इसे देना है, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा इसे नहीं रखना है। तो सभी पीसेस इसी तरह बनाएँ और अब आप इन्हें ऑयल में शैलो फ्राई करें। तो ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है। तो यहाँ पर आप एक तरफ से इन्हें लगभग एक डेढ़ मिनट तक इसी तरीके से सेकने दीजिए और उसके बाद आप इन्हें पलट दीजिए। तो बहुत ही आसानी से बहुत ही मज़ेदार सी ये टेस्टी रेसिपी तैयार हो जाती है। ये देखिए कलर बहुत ही बढ़िया आ रहा है। अब आपको इन्हें उलट पलट कर बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है।
बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरी बनती है ये रेसिपी और हमने जो चावल का आटा इसमें डाला है ना, उसकी वजह से काफ़ी देर बाद भी इसका कुरकुरापन बरकरार रहता है और खाने में ये बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए हमने नाश्ता फ्राई कर लिया है। सभी तरफ से कलर बहुत बढ़िया आ चुका है और एकदम क्रिस्पी कुरकुरा लग रहा है ये। तो बस इसे हम निकाल लेते हैं और अब इस नाश्ता को आप सॉस या चटनी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए बाहर से बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा और अंदर से हल्का सा सॉफ्ट है, खाने में बहुत मज़ेदार है। आपको कम समय में बनने वाली ये टेस्टी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।